Hello guys, welcome back to my channel Pummy Beauty World. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ रेजर यूज्ड हेयर पर आप किस तरीके से वैक्सिंग करेंगे। और जो ये मेरी क्लाइंट है फर्स्ट टाइम वैक्सिंग करवाने जा रही हैं, इससे पहले इन्होंने कभी भी वैक्सिंग नहीं करवाई।
ग्रोथ है इनकी। कितने मंथ की ग्रोथ है भाई?
तो चलिए स्टार्ट करते हैं वैक्सिंग का प्रोसीजर।
ग्रोथ। तो गाइस सबसे पहले आपने Under arms को क्लीन कर लेना है प्रॉपर तरीके से।
पर्दा लगा।
अगर स्वेटिंग वगैरह होगी तो वो भी काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ जाएगी।
फेस मत आने दी।
पानी मैंने यूज़ किया है सिंपल, क्योंकि अगर इतनी ग्रोथ है तो क्लाइंट को स्वेटिंग भी हो जाती है, तो पहले आपने अच्छे से क्लीन कर लेना है।
गाइस, चाहे आप सिंपल wax का यूज़ करें चाहे rica wax का यूज़ करें, पहले अच्छे तरीके से armpit को क्लीन करें। चाहे विंटर का सीज़न हो, समर का सीज़न हो, क्लाइंट को स्वेटिंग आ ही जाती है, तो इसलिए आपको क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। क्लीन करने के बाद मैंने यूज़ किया है रिका का प्री waxing जेल। गाइस, अगर इतनी ज़्यादा हैवी ग्रोथ है और क्लाइंट के हेयर रेजर यूज्ड हैं तो आप ध्यान दें सिंपल wax से हेयर रिमूव नहीं होंगे, उसके लिए आपको स्पेशल rica wax का ही यूज़ करना पड़ेगा।
यूज़ करेंगे अब हम प्री waxing जेल लगा दे अच्छे से Under arms में, ना रहे और प्रॉपर तरीके से क्लीन भी हो जाए स्किन। वैसे सिंपली क्लीन कर दिए, पर अगर आप rica wax यूज़ कर रहे हैं तो प्री waxing जेल का यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है।
गाइज, अगर आपके पास प्री waxing जेल नहीं है तो आप हल्का सा नाम मात्र कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। Then skin को ड्राई होने के लिए छोड़ दिया था। अब हम यूज़ कर रहे हैं टेलकम पाउडर का। टेलकम पाउडर का यूज़ करना ऑप्शनल है, पर मेरे क्लाइंट की स्किन पर स्वेटिंग आ जाती है, इसलिए मैंने टेलकम पाउडर का यूज़ किया है। उसके बाद wax की एप्लीकेशन करनी है हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से। गाइज, अगर आप rica wax यूज़ कर रहे हैं तो आप इस बात का ध्यान दें कि आपने अगर इतने हार्ड हेयर्स में wax की एप्लीकेशन करनी है तो प्रॉपर तरीके से हेयर wax से ढक जाने चाहिए। उसके बाद waxing स्ट्रिप लगाएं, रब करें ताकि सारे के सारे जो बाल है पट्टी की पकड़ में आ जाएं। आपने स्किन को अच्छे से टच करना है एंड उल्टी दिशा में पट्टी को एकदम एक झटके से पुल कर देना है।
ठीक है,
आपका हाथ बिल्कुल भी बीच में अटकना नहीं चाहिए। गाइस देखिए कितने अच्छे तरीके से इनके हेयर्स रिमूव हो गए हैं। अब जो कुछ हेयर्स बचे हैं उनकी डायरेक्शन है नीचे की साइड, तो wax की एप्लीकेशन भी उसी हिसाब से की जाएगी।
लड्डू बट रहे बच्चे।
और गाइस आपने wax के टेम्परेचर का भी ध्यान देना है। wax का टेम्परेचर आपका नॉर्मल होना चाहिए और क्लाइंट से भी पूछ लें उन्हें wax ज़्यादा गर्म ना लगे। गाइज अब विंटर का सीज़न स्टार्ट हो गया है तो ऐसे में आपने ध्यान देना है कि rica wax बहुत जल्दी ठंडी हो जाती है, तो आपने बड़ी जल्दी जल्दी wax की एप्लीकेशन करनी है, waxing स्ट्रिप लगानी है एंड पुल कर देना है। देखिए पुल करने के बाद इनकी wax ठंडी हो चुकी थी तो रिमूव नहीं हुई।
स्किन को होल्ड करेंगे, ठीक है, एंड अपोजिट डायरेक्शन में पुल कर देंगे।
तो ऐसे में आपने यह नहीं सोचना कि आप क्या करें। अगर आपने प्री वैक्सिंग जेल लगा रखा है तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
पट्टी जो है वैक्स जो है ठंडी हो गई है थोड़ी सी, करो, ठीक है।
आप फिर से वैक्सिंग स्ट्रिप लगाएं एंड रब करके अपोजिट डायरेक्शन में पुल कर दें। देखिए कितने इजी तरीके से इनके हेयर रिमूव हो गए हैं। और गाइज यह तभी होगा अगर आपने प्री वैक्सिंग जेल लगा रखा है।
यहाँ से भी यहाँ से भी, केवल वहीं वहीं लगाएंगे, सारे में लगाने की नीड नहीं, क्योंकि वैक्स Rica है तो इसको सारे में नहीं लगा सकते।
अगर प्री वैक्सिंग जेल नहीं लगा रखा तो आप ज़बरदस्ती करेंगे तो ऐसे में क्लाइंट की स्किन पील हो सकती है। अब जो कुछ हेयर्स रह गए हैं वहाँ पर हम वैक्स की फिर से रीएप्लीकेशन करेंगे एंड उन हेयर्स को भी रिमूव कर देंगे।
अगर सारे में लगाओगे तो स्किन पील हो जाएगी।
गाइज अगर आपके क्लाइंट ने रेजर यूज़ कर रखा है और वह आपके पास वैक्स करवाने आया है तो आप इस बात का ध्यान दें कि वैक्स करने के बाद अगर इतनी हैवी ग्रोथ है तो ब्लड आना स्वाभाविक है। और अगर ब्लड आ जाता है तो आपने इस बात का ध्यान देना है कि आप अपने हाथ से कोकोनट ऑयल नहीं लगाएंगे, किसी कॉटन पर कोकोनट ऑयल लगाकर अच्छे से लगा दें। गाइस दूसरी साइड armpit waxing की वीडियो मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी, क्योंकि अगर मैं दोनों armpit waxing की वीडियो एक ही वीडियो में शेयर करती हूं तो वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाती है।